हेलो बच्चों, welcome to number1study। इस वीडियो में हम देखेंगे class 1 english Marigold book का chapter number 1 a happy child, इसका सेकेंड पार्ट three little pigs, इसका एक्सप्लेनेशन और इसके सभी क्वेश्चन आंसर। सो स्टार्ट करते हैं। Once there were three little pigs. अब क्योंकि स्टोरी का नाम है three little pigs, तो एक बार की बात है, कितने पिग्स हैं? थ्री, तीन छोटे पिग्स थे जिनका नाम था सोनू, मोनू एंड गोनू। ठीक है, Sonu lived in house of straw. अब देखो सोनू, मोनू और गोनू, इन्हें देख लेते हैं पिक्चर्स में। सो ये फर्स्ट है सोनू, ये मोनू और ये गोनू। तो सोनू किस घर में रहता था? Sonu lived in a house of straw. Straw मतलब तिनका, तो तिनकों से बने हुए घर में सोनू रहता था। Monu lived in a house of sticks, और मोनू किस घर में रहता था? स्टिक मतलब लकड़ी से बने घर में। Gonu lived in a house of bricks, और गोनू कैसे घर में रहता था? ब्रिक्स मतलब ईंटों से बने हुए घर में वो रहता था। One day a bad wolf came to Sonu's house. एक दिन क्या होता है, एक बैड वुल्फ, बहुत बुरा जो वुल्फ होता है ना, वो आता है सोनू के घर में। He said, और वो बोलता है, I will huff and puff and I will blow your house down. और वो बुरा जो वुल्फ है वो क्या बोलता है सोनू को, मैं तुम्हारे, आ, घर को क्या कर सकता हूँ, नीचे गिरा सकता हूँ। I will huff and puff. Huff and puff मतलब क्या, मुंह में हवा भरना और फूंक मारना। ठीक है, सो बैड वुल्फ क्या बोलता है, मैं बहुत ज़ोर से अपने मुंह में हवा भरकर इतनी ज़ोर से फूंक मारूंगा कि तुम्हारा घर जो है नीचे गिर जाएगा। So he huffed and he puffed. तो फिर जैसा उसने बोला वैसा ही वो करता है, वो हफ करता है, फिर देन पफ करता है, and he blew the house down, और सोनू के घर को वो गिरा देता है। Sonu ran to Monu's house, और फिर सोनू कहाँ जाता है, मोनू के घर जाता है। The wolf came to Monu's house, और जो वुल्फ जो है वो मोनू के भी घर के पास आता है। He said, और बोलता है, I will huff and puff and I will blow your house down. Monu को भी वो वही बोलता है कि मैं हफ एंड पफ करूँगा। हफ एंड पफ मतलब फिर से वही ज़ोर से फूंक मारूंगा, मुंह में हवा भरकर बहुत ज़ोर से फूंक मारूंगा और तुम्हारा जो घर है वो नीचे गिर जाएगा। So he huffed and he puffed, तो वो क्या करता है, हफ करता है, पफ करता है, and he blew Monu's house down, और इससे क्या होता है, मोनू का घर भी नीचे गिर जाता है। Sonu and Monu ran to Gonu's house. अब देखो इस बैड वुल्फ ने जो है मोनू के घर को भी तोड़ दिया है। अब जो सोनू था उसका तो घर नहीं था, मोनू के घर आया था। सो सोनू और मोनू कहाँ जाते हैं, ran to Gonu's house. The wolf came to Gonu's house. अब ये जो बुरा वुल्फ है वो गोनू के घर पे भी आता है। He said, और उसे भी बोलता है, I will huff and puff, मैं हफ एंड पफ करूँगा, and I will blow your house down, और मैं तुम्हारे घर को नीचे गिरा दूंगा। So he huffed and he puffed but he could not blow the brick house down.
फिर क्या होता है, ये जो बुरा वुल्फ है ये हफ करता है, पफ करता है, लेकिन गोनू का जो घर है वो तो नीचे गिरता ही नहीं। So he huffed and he puffed but he could not blow the brick house down. लेकिन जो ब्रिक का बना हुआ घर है, ईंटों से बना हुआ जो घर है, वो तो नीचे गिरता ही नहीं है। It was very strong, क्योंकि ईंटों से बना हुआ है तो ये बहुत स्ट्रॉन्ग था। The wolf went away and Sonu, Monu and Gonu lived happily together in the red brick house. और फिर क्या होता है, ये जो वुल्फ है ये यहाँ से चला जाता है और सोनू, मोनू, गोनू तीनों के तीनों गोनू के घर में हैप्पीली रहने लगते हैं। सो स्टोरी समझ में आई। चलो अब इसके क्वेश्चन आंसर। सो फर्स्ट आपको बोला है न्यू वर्ड्स, कुछ न्यू वर्ड्स जो इस चैप्टर में आए थे देख लेते हैं। एंड, ठीक है, bad, big, but, not, one, pig, the and was. ठीक है, लेट्स रीड, अब इसे रीड करते हैं। The wolf was big and bad. Wolf कैसा था? बिग बड़ा था और बैड बुरा भी था। The pig was not big, लेकिन जो पिग थे वो बड़े नहीं थे। नॉट बिग मतलब बड़े नहीं थे। रीडिंग इज फन के क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं। How many pigs were there, तो वहाँ पे कितने पिग्स थे? थ्री पिग्स थे। ठीक है, इसका आंसर क्या लिखोगे? There were three little pigs. ठीक है, आप ऐसा भी लिख सकते हो, यहाँ पे क्या लिखोगे? There, there were three, there were three little, little pigs. ठीक है, ये हो गया आपके फर्स्ट क्वेश्चन का answer, there were three little pigs. Next पे आते हैं, what did the big wolf say to the pigs. अब जो बिग वुल्फ था वो क्या बोलता है उन पिग्स को, ठीक है। सो उसने क्या बोला था? I will huff and puff. So इसका आंसर यहाँ पे लिख लेते हैं। बिग वुल्फ ने क्या बोला था? आई विल, ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे I will huff and puff, इसे कर लेते हैं, विल ही लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है। I will huff and puff, huff and puff, I will huff and puff and I will blow your house down. और वो क्या बोलता है? And I will, and I will, will को अच्छे से लिखते हैं, W I double L, and I will blow your house, blow your house down. ठीक है, सो इसका आंसर हो गया सेकेंड का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, was the wolf good और बैड। वो जो वुल्फ था वो गुड था या बैड था? सो इसका आंसर क्या होगा? बैड ही था वो। What is your house made of, आपका जो घर है वो किन चीज़ों से बना हुआ है? सो आप यहाँ पे लिख सकते हो आपका घर किससे बना हुआ है, सीमेंट से बना हुआ है ना। सो लिखोगे यहाँ पे सीमेंट। दूसरा क्या लिख सकते हो आप? वुड, लकड़ी भी यूज़ होती है, है ना। सो लिखोगे वुड। देन आप लिख सकते हो ग्लास, ग्लास का भी यूज़ करते हैं, बराबर है। सो ग्लास एक्सेट्रा आप लिख सकते हो। Let's share who is good who is bad. इनमें से बताओ कौन गुड है और कौन बैड है। तो भाई पिग जो था ये गुड था, सो यहाँ पे लिखेंगे गुड, ठीक है। यहाँ पे लिख देते हैं गुड, पिग गुड था। और बैड कौन था? ये वुल्फ जो है ये बैड था, ठीक हो गया। चलो let's act. Imagine you are at home when the wolf huffs and puffs, act out the story of the wolf and three pigs. तो ये एक्ट करने जैसा है, आपको जो स्टोरी गिवन है ना उसको आप एक्ट के थ्रू दिखा सकते हो। नेक्स्ट पे आते हैं से अलाउड, इसे जोर से बोलना है। 1 2 3 4 5 एंड 6। नेक्स्ट आपको दिया है join the dots from 1 to 10 to make the house, then colour the picture. अच्छा, तो 1 टू 10 आपको क्या करना है, इन डॉट्स को ज्वाइन करना है और फिर कलर करना है पिक्चर को। सो वन, वन से लेकर 2, 2 से लेकर 3, 3 से 4, 4 से 5 करना है, ठीक है। 4 से 5, 5 से जाना है आपको 6, then 6 to 7, 7 to 8, 8 to 9 and 9 to 10। तो ये घर बन गया। फिर इसे आप अपने फेवरेट कलर से कलर कर सकते हो। चलो नेक्स्ट पे आते हैं। There are farm animals, water animals and jungle animals. In this picture help the animals to reach their homes, draw line. तो लाइन ड्रॉ करनी है और उन्हें यहाँ तक भेजना है, ठीक है। ये ठीक है, ये फार्म है और फिर यहाँ पे देखो ये जंगल दिख रहा है, ये जंगल और ये क्या है, ये वाटर। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिख देते कि ये एनिमल कौन से है। आपको 3 गिवन है, जैसे कि फार्म एनिमल, वाटर एनिमल और जंगल एनिमल। तो देखते हैं वन बाय वन। जैसे कि फर्स्ट यहाँ पे हॉर्स, तो हॉर्स क्या होता है, हॉर्स होता है फार्म एनिमल, ठीक है। हेन, हेन भी किस में आती है, फार्म एनिमल। डॉग ये भी किस में आता है, फार्म एनिमल, ठीक है। क्रोकोडाइल ये किस में आता है, वाटर एनिमल, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं अभी बेयर। बेयर ये होता है आपका जंगल एनिमल, ठीक है। इसे क्या लिखोगे आप, जंगल। नेक्स्ट बफेलो, बफेलो किस में आती है, फार्म एनिमल में। फ्रॉग आता है वाटर एनिमल। नेक्स्ट पे आते हैं, हाँ काऊ, काऊ किस में आएगी, काऊ आएगी फार्म एनिमल। मंकी ये आएगा आपका जंगल में। देन ये है जिराफ, ये भी किस में आएगा, ये भी आएगा जंगल। देन रिनोसॉर्स ये भी किस में, ये भी आएगा आपका वाइल्ड जंगल में।
देन और बचे एनिमल, हाँ तो वाटर के दो ही थे, ठीक हो गया। अब यहाँ पे आपको सिंग गाना है, bow wow says the dog, क्या बोलते हैं डॉग, क्या बोलता है, bow wow. Mew mew says the cat, bleat bleat says the goat, roar roar says the lion, hello hello says the child. अब ये लोग जो है क्या बोलते हैं इनके बारे में दिया था। डॉग क्या बोलता है, बो बो, कैट क्या बोलती है, म्यू म्यू, गोट क्या बोलती है, ब्लिट ब्लिट, लायन क्या बोलता है, रो रोर, और चाइल्ड क्या बोलता है, हेलो हेलो, ठीक हो गया। चलो तो यहाँ पे ये चैप्टर का एक्सप्लेनेशन, क्वेश्चन आंसर सभी कंप्लीट हो गए। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you.